नमस्ते, आपने एक नया सेल्स इनवॉइस डॉक्यूमेंट खोला है और हेडर सेक्शन में प्रविष्टियों को शुरू करने के लिए तैयार है। इस अनुभाग में आप दर्ज करें अथवा निम्न से संबंधित जानकारी देख सकते हैं। Branch location, reference for SI, store, document level tax, document type, invoice type, document number, document date, status. Branch location को चुनकर शुरू करें। याद रखें, यह ब्रांच लोकेशन मास्टर में मौजूद होना चाहिए। इस सेल्स इनवॉइस के एक संदर्भ के रूप में निम्न विकल्पों में से एक का चयन करें। डायरेक्ट, जो किसी भी संदर्भ के बिना है, और सेल्स ऑर्डर। ब्रांच लोकेशन का चयन करने पर स्टोर स्वचालित रूप से चयन होता है। एक अलग स्टोर का चयन करने के लिए सर्च आइकॉन पर क्लिक करें। पॉपअप में एक स्टोर का चयन करें। स्टोर का नाम स्वतः आबाद होता है। वैकल्पिक रूप से यदि आप स्टोर जानते हैं, आप उसी को दर्ज कर सकते हैं। ध्यान दें, यह स्टोर मास्टर में मौजूद होना चाहिए। डॉक्यूमेंट टाइप का चयन करें, जो निर्धारित करता है कि आप इनवॉइस डॉक्यूमेंट किस तरह से वर्गीकृत करना चाहते हैं। ध्यान दें, यह डॉक्यूमेंट मास्टर में उपस्थित होना चाहिए। इनवॉइसिंग और डिलीवरी विकल्प का चयन करें। डॉक्यूमेंट नंबर खाली है। सिस्टम डॉक्यूमेंट पोस्टिंग करने पर यह नंबर उत्पन्न करता है। डॉक्यूमेंट डेट डिफ़ॉल्ट रूप से आज की तारीख दिखाता है। स्टेटस डॉक्यूमेंट के वर्तमान की स्टेटस को दर्शाता है। इस मामले में यह नया है। यह हेडर सेक्शन में सभी प्रविष्टियों को पूरा करती है। अब आप कस्टमर टैब के लिए आगे बढ़ सकते हैं।